हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं माई सीक्वल। और माई सीक्वल के आज के इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं चेक कांस्टेंट के बारे में। देखिए, चेक कांस्टेंट का यूज़ हम लोग कब करते हैं? जब किसी फील्ड में हम लोग कुछ वैल्यूज़ का लिमिट देना चाहे, मतलब हम लोग कंडीशन लगाए कि भैया इस तरह का वैल्यू ही उसमें इंसर्ट होगा, अदरवाइज इंसर्ट नहीं होगा, तो हम लोग चेक का यूज़ करते हैं। कैसे, चलिए देखते हैं। एक टेबल बनाना पड़ेगा हम लोगों को यहाँ पे, तो मैं बना लेता हूँ। यहाँ पे मैं लिखूंगा create then table and then name of the table. तो यहाँ पे टेबल का नाम मैं दे देता हूँ, क्या दे दूँ यहाँ पे, G U G U E S T guest दे देते हैं। चलिए हटाइए। और उसके बाद इसके अंदर में हम लोग कुछ फील्ड्स देंगे। तो पहला फील्ड जो रहेगा वो हम लोग यहाँ पे आईडी दे देते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं इसको आईएनटी दे देता हूँ। उसके बाद मैं इसको नॉट नल डिक्लेयर कर देता हूँ। उसके बाद मैं इसको ऑटो इंक्रीमेंट भी कर देता हूँ, ऑटो इंक्रीमेंट, उस ऑटो इंक्रीमेंट, ठीक है। उसके बाद में मैं यहाँ पे नेम चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे नेम दे देता हूँ। नेम में यहाँ पे मैं वैर चार रखना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं वैर चार रख देता हूँ। और उसके बाद में इसका एक लेंथ मैं यहाँ पे दे देता हूँ। एंड देन इस फील्ड को भी यहाँ पे मैं नॉट नल कर देता हूँ। और देन फिर यहाँ पे आगे मैं एक फील्ड और लेना चाहता हूँ, एज। और एज को यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए आई एन टी ले ले रहा हूँ, ठीक है, एज के लिए। और अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एज में एक लिमिट सेट कर रहा हूँ, तो उसके लिए यहाँ पे लिखना होगा मुझको check and then bracket open close. और यहाँ मैं बोल रहा हूँ कि जो एज वाला फील्ड है उसमें जो एज होगा वो ग्रेटर देन होना चाहिए या इक्वल टू होना चाहिए 18 साल, ठीक है, तब वो एक्सेप्ट करेगा, अदरवाइज एक्सेप्ट नहीं करेगा। अभी मैं इसको इंटर मारता हूं तो यहाँ पे incorrect table definition, there can be only one auto column and it must be defined as a key. अच्छा देखिए यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि हम लोगों ने यहाँ पे ऑटो इंक्रीमेंट लिखा है तो उसको हम लोगों को प्राइमरी की भी बनाना होगा। ये चीज़ यहाँ पे ये मैसेज दे रहा है, कोई बात नहीं है। मैं यहाँ कॉमा देता हूँ और फिर primary key and then bracket open close, और यहाँ पे जो आईडी था गेस्ट का इसको हम लोग प्राइमरी की बना देते हैं। और फिर मैं इंटर मारता हूँ तो देखिए यहाँ पे क्यूरी ओके दिखा रहा है और रो अफेक्टेड दिखा रहा है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। ऑटो इंक्रीमेंट करेंगे तो उसको हम लोगों को प्राइमरी की घोषित करना पड़ता है। मैंने यहाँ पे प्राइमरी की घोषित नहीं किया था उस फील्ड को, इस कारणवश वो एरर डिस्प्ले हो रहा था, ठीक है। हम लोग क्या देख रहे थे, चेक देख रहे थे, तो यहाँ पे हम लोगों ने चेक लगा दिया कि भैया एज वाला फील्ड जो होगा उसमें 18 साल या 18 साल से बड़ा का ही वैल्यू लिया जाए, अदरवाइज ना लिया जाए। तो चलिए एक बार हम लोग ट्राई करते हैं इंसर्ट करके डाटा। यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंसर्ट, देन मैं लिखता हूँ इनटू एंड देन Table name, what is the name of the table, यहाँ पे है टेबल का नाम गेस्ट, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ गेस्ट। एंड then उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, क्या क्या फील्ड मैंने लिया था, यहाँ पे नेम था तो मैं यहाँ पे नेम लिख देता हूँ, फिर मैं यहाँ कॉमा लिख देता हूँ, नेम then comma, उसके बाद में क्या था, एज था, तो मैं यहाँ पे एज लिख देता हूँ बस। उसके बाद यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए V A L U E S values, तो यहाँ पे नाम मैं दे देता हूँ अमित, और उसके बाद एज जो है यहाँ मैं दे देता हूँ ट्वेंटी फाइव, एज जो है वो मैं यहाँ दे देता हूँ ट्वेंटी फाइव, और then मैं इंटर मारता हूँ तो देखिए query okay one row affected दिखा रहा, ले लिया, कोई दिक्कत नहीं हुआ। अच्छा, अभी यहाँ पे मान लीजिए कि मैं नाम दे देता हूँ कुछ और, जैसे S A A N V I Saanvi, और यहाँ पे मैं एज जो है वो दे रहा हूँ सिक्स, और उसके बाद मैं इंटर मार रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे ये मुझको रोक रहा है, यहाँ पे ये वैल्यू नहीं ले रहा है, क्योंकि हम लोगों ने ये टेबल बनाते वक्त इस चेक का यूज़ किया था और यहाँ पे हम लोगों ने लिख दिया था कि भैया अठारह साल से ज़्यादा होना चाहिए उम्र, तभी तो वो वैल्यू इंसर्ट करवाएगा, अदरवाइज नहीं करवाएगा। और यहाँ हो क्या रहा है, यहाँ पे हम लोग छः साल दे रहे हैं, जो कि अठारह साल से क्या होता है, छोटा होता है, इस कारण वर्ष नीचे में ये एरर हम लोगों को देखने को मिल रहा है। I hope कि आप सबको चेक समझ में आया होगा, और समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन मिल जाए तो उसके लिए बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।